दोस्तों, होम्योपैथिक दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं। जिन दवाओं को दिन में केवल एक बार खाना है उन्हें सुबह खाली पेट खा लेना चाहिए। मुंह में अच्छे से कुल्ला करके, गार्गल्स करके मुंह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होम्योपैथिक दवाई खा लेना चाहिए। जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से ढाई घंटे बाद ही खाएं, और उस स्थिति में भी हमारे मुंह में किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए, ना ही हमारे मुंह में किसी भी चीज़ की गंध होना चाहिए, जिससे कि ये होम्योपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती हैं। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होम्योपैथिक दवा खाएं हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुंह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलायची खा सकते हैं या नहीं। बिल्कुल आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं। बस याद ये रखना है कि जब भी आप होम्योपैथिक दवा खाएं, इनमें से किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुंह में ना हो। यानी कि जब भी आप इन्हें खाएं तो इनके खाने से या तो आधे घंटे पहले होम्योपैथिक दवा खा लें या फिर इन्हें खाने के दो ढाई घंटे बाद, जब कि आपने मुंह में अच्छे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिए हो, तब इन होम्योपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होम्योपैथी के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक, हींग सब खाना छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी उनको मुंह में सफाई ना होने के कारण होम्योपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ये होम्योपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नज़दीक किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। ये दवाएं हर होम्योपैथिक फार्मेसी पे उपलब्ध होती हैं, हर ऑनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती हैं, इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। निरामय होम्योपैथी क्लिनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है, इसलिए अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain Niramay homeopathy के अपने इस youtube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं।
दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं motiyabind के बारे में, यानी कि कैटरेक्ट के बारे में, कि आखिर motiyabind होता क्या है, ये किन कारणों से होता है और होम्योपैथी का इसमें क्या रोल है, क्या होम्योपैथी इसको ठीक कर सकती है या नहीं, इस बारे में मैं अपने विचार आपको दूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि motiyabind आखिर होता क्या है। दोस्तों, हमारी जो आंखें होती हैं उनमें एक लेंस होता है। ये लेंस आइरिस और प्यूपिल जो आंख के हिस्से होते हैं उनके पीछे स्थित होता है और इस लेंस का काम होता है कि जो भी रोशनी या जो इमेज हमारी आंख पर पड़ रही है उसको रेटिना तक एज इट इज पहुंचाना। ये लेंस का काम होता है और ये लेंस बिल्कुल कैमरे के लेंस की तरह ही काम करता है। अब जब भी कभी इसमें किसी भी कारण से इसकी जो पारदर्शिता होती है, यानी कि इसकी जो ट्रांसपेरेंसी होती है, वो कम होने लगती है या खत्म होने लगती है, तब उस कंडीशन को ही कैटरेक्ट या motiyabind कहा जाता है। अब ये जो लेंस होता है दोस्तों, ये पानी और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। इसमें प्रोटीन का जो अरेंजमेंट होता है वो इस तरह से होता है कि ये लेंस को पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट बना के रखते हैं, यानी कि पारदर्शी बना के रखते हैं, जिसके कारण जो भी इमेज या जो रोशनी सामने से आ रही है वो आंख के लेंस से होती हुई सीधे जो पीछे रेटिना स्थित है वहां पर पहुंचती है और वहां पर एक इमेज का फॉर्मेशन हो जाता है। जब भी कभी किसी भी कारण से इन प्रोटीन्स में आपस में क्लंपिंग होने लगती है, यानी कि ये आपस में गुच्छे जैसे बनने लगते हैं और गुच्छे जैसे बनकर किसी एक स्थान पर एकत्रित हो जाते हैं, जिसके कारण वहां पर क्लाउडीनेस डेवलप हो जाती है। यानी कि आंखों में आपने जो सफेद कलर का जो हिस्सा देखा होगा बहुत सारे लोगों में जिनमें motiyabind की शिकायत है, वास्तव में वो प्रोटीन्स की क्लंपिंग होने के कारण ही डेवलप होता है। यानी कि जो प्रोटीन होता है उसके आपस में गुच्छे बन जाते हैं और वो उस हिस्से पर वहां पर सफेदी पैदा कर देते हैं। इस ही कंडीशन को motiyabind या कैटरेक्ट कहा जाता है। यदि हम इसके कारणों की बात करते हैं तो इसमें बहुत सारे कारण होते हैं और सबसे जो प्रमुख कारण होता है वो होता है किसी भी व्यक्ति की बढ़ती हुई उम्र। यानी कि जिन लोगों की उम्र 50-55 वर्ष से ज्यादा होने लगती है वहां पर प्रोटीन में ऑटोमेटिकली इंबैलेंस होने लगता है और वहां पर प्रोटीन्स की क्लंपिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती है। ऐसा बहुत सारे लोगों में होता है। दूसरा जो रीजन होता है वो होता है धूम्रपान या अल्कोहल का अधिक सेवन करना। इसका तीसरा कारण हो सकता है किसी भी पेशेंट को आंख में कोई चोट लग जाना या किसी भी प्रकार का कोई इंफेक्शन हो जाना। इसके अलावा कुछ बच्चों में जन्म से पहले ठीक से डेवलपमेंट ना होने के कारण भी कैटरेक्ट की यानी कि motiyabind की शिकायत होती है। अब यदि हम इसके लक्षणों की बात करते हैं तो इसके बहुत सारे लक्षण होते हैं और सबसे प्रमुख होता है धुंधला दिखाई देना। दूसरा होता है कि किसी भी रोशनी के चारों ओर धुंधला एक गोला सा दिखाई देना। तीसरा होता है बार-बार चश्मे के नंबर बदलते चले जाना। इसके अलावा रंगों का फीका नजर आना और डबल विजन यानी कि दोहरा जो विजन है वो दोहरा हो जाना, मतलब चेहरे एक के दो दिखाई देना, इस तरह के जो लक्षण होते हैं ये कैटरेक्ट के लक्षण होते हैं। यदि हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें और ख़ास तौर से होम्योपैथी की बात करें तो अब मैं यहाँ पर होम्योपैथी के बारे में बताना शुरू करता हूँ। दोस्तों, एक लाइन में यदि मैं बोलूं तो कैटरेक्ट का होम्योपैथी में कोई भी किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। I am repeating my words कि कैटरेक्ट का यानी कि मोतियाबिंद का होम्योपैथी में कहीं भी किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। अब आप लोग ये सोचेंगे कि फिर इतने सारे जो होम्योपैथी के मार्केट में ड्रॉप्स हैं, आपने youtube पर इतने सारे वीडियोस देखे हैं जिनमें कि बताया है कि कैटरेक्ट की ये सबसे अच्छी ड्रॉप है, वो सबसे अच्छी मेडिसिन है, तो फिर ये क्या है? तो मैं आपको यहां पर स्पष्ट कर देना चाहता हूं दोस्तों कि कैटरेक्ट का चूंकि होम्योपैथी में कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट अवेलेबल ही नहीं है, तो ये जितने भी वीडियोस अवेलेबल हैं youtube पर और जो कि मोतियाबिंद को होम्योपैथी से ठीक करने का दावा करते हैं या वो दवा बताते हैं, वो सारे जो वीडियोस हैं वो फेक हैं और वो जो सारे डॉक्टर्स हैं वो आपको गुमराह कर रहे हैं। होम्योपैथी कभी भी किसी भी प्रकार से कैटरेक्ट को ठीक नहीं कर सकती, क्योंकि कैटरेक्ट एक प्रकार की मैकेनिकल इंजुरी है और मैकेनिकल इंजुरीज किसी भी पैथी में ठीक नहीं की जा सकती, चाहे वो एलोपैथी हो, चाहे वो आयुर्वेद हो, चाहे होम्योपैथी हो, चाहे यूनानी हो, चाहे सिद्धा हो, चाहे नेचुरल मेडिसिन ही क्यों ना हो। कैटरेक्ट को किसी भी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता सिवाय सर्जरी के, यानी कि कैटरेक्ट का केवल और केवल एक ही ट्रीटमेंट अवेलेबल है और वो है सर्जरी। अब आप लोगों के मन में यह प्रश्न आएगा कि बहुत सारे लोग सिनेरेरिया को बहुत ज्यादा स्पेसिफिक मेडिसिन बताते हैं कैटरेक्ट के लिए, तो इसके बारे में भी अभी आप लोगों को पूरी जानकारी उपलब्ध नहीं है दोस्तों, और ना ही कोई होम्योपैथिक डॉक्टर आपको यह बताता है कि सिनेरेरिया वास्तव में होम्योपैथिक मेडिसिन है ही नहीं। आज तक उस पर होम्योपैथी में किसी भी प्रकार की ना ही कोई प्रूविंग की गई है और ना ही कोई स्टडी की गई है। केवल वो एक ड्रॉप है, एक मतलब एक केमिकल है, एक दवा है, उस दवा का होम्योपैथी में आई ड्रॉप के रूप में उपयोग किया गया है और उसको यूफ्रेशिया के साथ, जो कि एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, उसको मिलाकर केवल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के रूप में बाजार में उपलब्ध करा दिया गया है। ये ठीक वैसे ही प्रोडक्ट्स की तरह है जो कि साबुन से निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत बैक्टीरिया या वायरस के खत्म होने का दावा करते हैं और बाद में उसी साबुन से हाथ धोने को मना करते हैं। यदि कोई ये व्यक्ति एक बार उस साबुन से हाथ धो ले तो दूसरी बार उस साबुन से हाथ ना धोएं क्योंकि उस पे निन्यानवे प्रतिशत बैक्टीरिया जमे हुए हैं। तो वो निन्यानवे प्रतिशत बैक्टीरिया यदि वो मार सकती थी तो फिर वो उसने मारे क्यों नहीं? तो ठीक वैसा ही होम्योपैथी में भी किया गया है। एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के अंतर्गत बहुत सारे प्रोडक्ट्स होम्योपैथी के बाजार में उपलब्ध करा दिए गए हैं और डॉक्टर्स भी बिना सोचे समझे, बल्कि मैं तो उन लोगों को डॉक्टर्स ही नहीं कहूंगा, बस वो अपना एक दुकान चला रहे हैं अपनी, तो, तो बस मेरा उनके बारे में इतना ही कहना है। बाकी कैटरेक्ट का कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, इसलिए आप अपना टाइम वेस्ट होम्योपैथी में ना करें, ये मेरी आपको बिल्कुल सलाह है। और आप स्वतंत्र हैं, आप इस सलाह को माने अथवा ना माने, लेकिन एक होम्योपैथिक फिजिशियन होने के नाते मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इस तरह का कोई भी ट्रीटमेंट अवेलेबल होम्योपैथी में नहीं है। मोतियाबिंद को होम्योपैथिक दवाई से ठीक नहीं किया जा सकता है और जो सिनेरेरिया का जो ड्रॉप अवेलेबल है उससे एक परसेंट भी किसी पेशेंट को फायदा नहीं होगा। वास्तव में सिनेरेरिया होम्योपैथी की मेडिसिन है ही नहीं। तो दोस्तों ये मेरी जो ओपिनियन है ये कैटरेक्ट के बारे में है। लक्षण सभी लोग आसानी से जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं। तो इसका केवल एक उपचार है कि उसकी समय रहते सर्जरी करा ली जाए, वो सबसे अच्छा ट्रीटमेंट उसका है। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।